हिम्मत की हम बात कर रहे हैं स्वामी जी, कई लोग जीवन में हिम्मत हार जाते हैं, डिप्रेशन उनके अंदर आ जाता है, समस्याओं से जूझ नहीं पाते, लड़ नहीं पाते। डिप्रेशन के लिए क्या करें, कौन सा योग करें कि डिप्रेशन दूर रहे?
सबसे बड़ा जो योग है, सबसे बड़ा जो आसन है, सबसे बड़ा जो नियंत्रण है, उसको गीता में कहा है आत्म संयम योग। तो एक श्लोक है, उद्धरेत आत्मना आत्मानम ना आत्मानम अवसादयेत आत्मना आत्मना एव आत्मनो बंधु आत्मा एव रिपु आत्मनः। हम अपने ही शत्रु हैं, अपने ही हम मित्र हैं। अपने आप को कभी भी गिराइए मत। उद्यानम ते पुरुष नाव्यानम, अपने आप को उठाइए। और आज हमने प्रॉमिस किया था हम मोटापा थायराइड के साथ कैंसर के लिए भी, और जो कैंसर के लिए वही डिप्रेशन के लिए। कैंसर का रोगी तो डर जाता है, बहुत सामने दिखती है, मैंडेटरी है, कंपलसरी है, नेसेसरी है, सब पांच सात प्राणायाम जरूर कर लें। उसमें सबसे पहले ऐसे भस्त्रिका करें, लंबे गहरे श्वास भरें और ये सोचें मुझ पर चारों ओर से भगवान की शक्ति बरस रही है। God is blessing me, God is helping me, God is showering his compassion on me. ऐसे भाव के साथ कि मैं भगवान की कृपा से, आशीषों से अभिषिक्त हो रहा हूं। और ये सच है कि ओम ओम का जप करते हुए, प्राणायाम का तप करते हुए, ओम का तो अर्थ ही है अवरक्षण गतिकांति प्रीति तृप्ति अवगम प्रवेश श्रवण साम्य अर्थ याचन के इच्छा दीप्त्या आलिंगन हिंसा भाग दान वृद्धिसु, कि मैं ओम के आलिंगन में भगवान के आश्रय में सदा अवस्थित हूं। ऐसे ओम का ध्यान, ये भस्त्रिका प्राणायाम कि श्वासों के माध्यम से इस ब्रह्मांड की सारी शक्ति मेरे पिंड में आ गई है, मेरा रोम रोम आलोकित हो गया, प्रकाशित हो गया है। इस भाव के साथ ये भस्त्रिका प्राणायाम करें। जैसे मीनाक्षी जी जप कर रहे हैं, इसको वाचिक जप कहते हैं। फिर ऐसे मानसिक जप करते हुए मन ही मन ओंकार का जप, ये भस्त्रिका प्राणायाम करें। सारा भय निकल जाएगा, सारे रोग निकल जाएंगे, सारे विकार निकल जाएंगे। इसलिए मैं अभी कह रहा था सुशांत जी, ये रोग मुक्ति का, व्यसन मुक्ति का, और हिंसा, झूठ, बेईमानी, दुराचार, अनाचार, व्यभिचार, दुराचार, अशुचिता, असंतोष, जो भी जीवन में अशुभ है, पाप है, अधर्म है, दुख है, दरिद्रता, उससे मुक्ति हो जाती है। रोग मुक्त तो होते ही हम। कपालभाति फिर अगला, सब कुछ छूट रहा है। ये विसर्जन, देखो दो शब्द बड़े गहरे हैं सुशांत जी, निर्वा निर्माण और निर्वाण।
जी, हम्म,
योग से जीवन का निर्माण होता है, योग से युग का निर्माण होगा, चरित्र का निर्माण होगा। निर्माण और निर्वाण, मुक्ति माने अशुभ मुक्त होगा और शुभ से व्यक्ति युक्त होगा।
सही बात।
तो ये अपनी बॉडी को, माइंड को, थॉट्स को, इमोशंस को डिटॉक्स करने के लिए भीतर की झाड़ू लगा रहे हैं ये कपालभाति। हम एक भजन गाते हैं, सुना देते हैं दो लाइन।
हाँ।
गाए जा गाए जा भगवान की महिमा गाए जा, सुबह शाम इस मन मंदिर में झाड़ू रोज लगाए जा, गाए जा गाए जा भगवान की महिमा गाए जा। कौन हमेशा रहा जगत में, किसका यहाँ ठिकाना है, बांध ले बाबा बिस्तर अपना, ये तो देश बेगाना है। ये दुनिया सराय कोई आए कोई जाए, पथिक यही समझाए जा, गाए जा गाए जा भगवान की महिमा गाए जा। मन मंदिर में झाड़ू लगा रहे हैं, ये कपालभाति इतना जबरदस्त है, इससे सब कुछ शुद्ध हो जाता है, तन मन आत्मा शुद्ध हो गई, जो शुद्ध हो गया वो बुद्ध हो गया।
बहुत बढ़िया।
हाँ,
जीवन में
स्वामी जी आप गाते
तो ये
जी।
इतना अच्छा है कि मैं खो गई थी आपके भजन में।
डिप्रेशन से लेकर के, कोरोना से लेकर के, कैंसर से लेकर के, आप खो गई बस इतना ही अच्छा है, आप सो गई होती तो ज्यादा गड़बड़ हो जाता।
देखिए, मैं बस इसमें परेशानियों के लिए एक बात जोड़ रहा था। जीवन में बड़ा सरल है, कोई भी परेशानी आए अपने आप से इतना पूछिए कि क्या इसका निदान मेरे हाथ में है। अगर जवाब मिलता है हाँ तो कर लीजिए, चिंता की कोई बात ही नहीं। और जवाब मिलता है नहीं तो फिर चिंता क्यों करनी जब आपके हाथ में चीज है ही नहीं। फिर जिसके हाथ में उसके लिए छोड़ दीजिए, वो देख लेगा।